इसके अलावा स्क्रीन के ऊपर आपको अब एक वॉलपेपर नजर आ रहा होगा जिसके अंदर तमाम क्वेश्चंस की टाइमिंग दी गई है, लेकिन मैं प्रेफर ये करूंगा कि आप लोगों को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए और वहां जाके तमाम क्वेश्चंस के जो टाइम कोड है उनकी मदद से उन क्वेश्चंस तक पहुंचिए। और इसके अलावा मेरे चैनल का लिंक जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मौजूद है। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सबके सब जो हैं बिल्कुल खैरियत से होंगे। exercise 9.2 का क्वेश्चन नंबर 6 आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है। पिछला पार्ट इस, इस एक्सरसाइज का जो है उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप वहां जाकर वहां तक पहुंच सकते हो। तो क्वेश्चन को पढ़ते हैं। क्वेश्चन को पढ़ूँ तो यूज़ डिस्टेंस फार्मूला, डिस्टेंस फार्मूले को इस्तेमाल करना है टू वेरीफाई, साबित करने के लिए, वेरीफाई करने के लिए क्या बात साबित करनी है कि points A, point B, point C जो हैं वो कोलिनियर हैं, ये बात साबित करनी है। दोबारा से बता देता हूँ कि पॉइंट ए बी सी जो हैं वो कोलिनियर पॉइंट्स हैं, ये आप साबित करके दिखाओगे इस क्वेश्चन में और डिस्टेंस फार्मूले को इस्तेमाल करते हुए। अब पहला सवाल जो आप लोगों के माइंड में आना चाहिए वो आना चाहिए कि सर कोलिनियर क्या है, इसके ऊपर थोड़ी सी बात करें। तो देखिए, कोलिनियर पॉइंट्स ऐसे पॉइंट्स हैं जो कि एक स्ट्रेट लाइन के ऊपर मौजूद हों, ठीक है। आ, मिसाल के तौर पे आ, यानी कि एक पॉइंट यहाँ है, एक पॉइंट यहाँ है, एक पॉइंट यहाँ है, एक पॉइंट, जितने भी डाल लो, आ, 2 3 4 5 6 8, तो वो जितने भी पॉइंट्स हैं अगर वो एक स्ट्रेट लाइन में ही मौजूद हैं, एक सीधी लाइन में मौजूद हैं, तो it's mean वो सारे के सारे पॉइंट्स जो हैं वो कोलिनियर हैं। जैसे इस, इस पॉइंट का नाम ए रख दूं, इसका बी रख दूं, इसका सी रख दूं, इसका डी रख दूं, तो मैं ये कह सकता हूँ कि point A B C D are collinear points. क्यों? क्योंकि एक स्ट्रेट लाइन में मौजूद है। I hope collinear का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। इसको मिटाते हैं और बाकी इस क्वेश्चन को सॉल्व करता हूँ थोड़ा सा और फिर साथ साथ समझाने की कोशिश करता हूँ। तो सॉल्व करने लगूँ तो सबसे पहले लिखूंगा मैं सोल्यूशन। सोल्यूशन लिखने के बाद हमें क्वेश्चन में पॉइंट्स दिए गए हैं, तो यहाँ पे गिवन लिख लेता हूँ जो चीज़ दी गई है क्वेश्चन में। आ, एक पॉइंट ए बताया गया है क्वेश्चन में जो कि क्या है 0 7, और पॉइंट बी बताया गया है जो कि क्या है 3 माइनस 5, और पॉइंट सी बताया गया है जो कि है माइनस टू फिफ्टीन। तो ये तीनों पॉइंट्स हैं। सबसे पहले मैं क्या करूंगा, क्योंकि डिस्टेंस फार्मूले को इस्तेमाल करना है तो मैं पॉइंट ए से बी तक का फासला मालूम करूंगा, फिर बी से सी तक का फासला मालूम करूंगा और फिर ए से सी तक का फासला मालूम करूंगा। तो पहले मैं ये मालूम कर लेता हूँ और उसके बाद बताता हूँ कि कैसे पता चला कि कोलिनियर्स हैं या नहीं हैं। तो इसको मिटाते हैं, मिटाने के बाद इसको थोड़ा सा ऊपर करते हैं, ऊपर करने के बाद यहाँ पे लिख लेता हूँ now by using distance formula, कि अब मैं जो है डिस्टेंस फार्मूले को इस्तेमाल करने जा रहा हूँ। तो इस्तेमाल करने के लिए सबसे पहले लाइन सेगमेंट ए बी मालूम करते हैं। तो ये ऐसे दो मोड आ गई एब्सोल्यूट वैल्यू को रिप्रेजेंट करने के लिए, और यहाँ पे डिस्टेंस फार्मूले के अकॉर्डिंग अगर ए बी के दरमियान मालूम कर रहे हैं तो ये हमारा एक्स वन है, ये एक्स टू है, ये वाई वन है और ये वाई टू है। तो वैल्यूज़ पुट करें तो x two minus x one होता है, तो यहाँ पे आ जाएगा थ्री माइनस ज़ीरो और यहाँ पे आ जाएगा होल का स्क्वायर उस दरमियान में प्लस, और फिर y two minus y one तो माइनस फाइव और माइनस और यहाँ पे माइनस सेवन और ये होल का स्क्वायर। फर्दर आगे चलें तो ये हो जाएगा थ्री होल का स्क्वायर प्लस माइनस दोनों की वैल्यूज़ हैं तो पाँच पाँच दस ग्यारह बारह, तो माइनस ट्वेल्व होल का स्क्वायर आ जाएगा और ये इसके ऊपर रूट आ जाएगा। आगे अगर चलें तो ये हो जाएगा नाइन प्लस बारह बारह एक सौ चवालीस यानी वन फोर्टी फोर और यहाँ पे आ जाएगा रूट का साइन। वन फोर्टी फोर के अंदर नाइन ऐड करो तो अगर टेन ऐड करें तो बनता है फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर में से एक निकाल दो तो वन फिफ्टी थ्री रूट ये हमारे पास आ गया ए बी। इसको फर्दर भी सॉल्व कर सकते हैं अगर करने की कोशिश करें तो यहाँ पे ऐसे वन फिफ्टी थ्री लिख लेते हैं और ये थ्री के टेबल पे जाता है, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, थ्री वन ज़ा थ्री, फिर थ्री पे जाता है थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, फिर सेवनटीन पे जाता है तो ये आ गया सेवनटीन वन ज़ा सेवनटीन। तो ये अगर आगे चलें तो ये हो जाएगा थ्री टू टाइम्स है तो थ्री की power two multiply by seventeen, जो चीज़ दो दफ़ा होती है उसको एक दफ़ा स्क्वायर कैंसिल से ख़त्म हो जाएगा तो ये बच जाएगा ऐसे। यहाँ पे करके दिखाऊं तो रफ अमल में कैसे आया, ये ऐसे ऐसे लिख सकते हैं ना इस इस स्टेप को, फिर ये इससे कैंसिल हो जाएगा तो फिर ये ही बन जाएगा। I hope समझ में आ गया होगा। इसको मिटा देते हैं यहाँ से। तो इसको करते हैं थोड़ा सा ऊपर और ये भी रह गया, इसको भी मिटा देते हैं यहाँ से। और यहाँ पे लिखता हूँ मैं ए बी और ये हमारे पास लाइन सेगमेंट ए बी आ गया, इसको हाईलाइट कर लेते हैं। ए बी मालूम करने के बाद अब हम क्या करेंगे, अब हम बी सी मालूम करेंगे। तो इसको भी मिटा लेते हैं यहाँ से, x one y one, sorry सारा ही मिट गया, यहाँ से ये, यहाँ से ये, यहाँ से ये, यहाँ से ये। तो बी सी मालूम करना है तो ये एक्स वन आ गया, ये एक्स टू आ गया, ये वाई वन आ गया और ये वाई टू आ गया। तो नीचे चलेंगे, नीचे जाके यहाँ पे लिखेंगे बी सी और यहाँ पे कर देंगे ऐसे रूट, और x two minus x one है वो ऊपर देखें तो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा माइनस टू और माइनस थ्री आ जाएगा। तो इसको ऊपर करते हैं minus two minus three whole का square plus y two fifteen minus into minus five, fifteen minus into minus five, ये स्क्वायर ब्रैकेट डाल देते हैं, ये स्क्वायर, ठीक है। तो I hope ये चीज़ तो आती होगी, पहले पांच सवाल अगर आपने किए हैं तो। उसके बाद आ जाएगा माइनस फाइव होल का स्क्वायर प्लस और यहाँ पे आ जाएगा फिफ्टीन प्लस फाइव होल का स्क्वायर और इधर चलेंगे तो ये क्या हो जाएगा 25 और इधर आ जाएगा प्लस और 15 और ये आ जाएगा 20 होल का स्क्वायर अभी रहता है तो इसको ऐसे कर देते हैं। आगे चलें तो 25 प्लस 20 का स्क्वायर कितना होता है 400, तो यहाँ पे आ जाएगा 400 और उसके बाद आगे अगर चलें तो ये टोटल हो जाएगा 425 होल का स्क्वायर। इसको फर्दर करें तो ये आ जाएगा 425। आ, ये किस पे जाता है, 5 पे जाता है, फाइव, फाइव एट ज़ा फोर्टी, ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ पे 25 आ जाएगा। उसके बाद फिर ये 5 पे जाता है, फाइव वन ज़ा फाइव, पाँच सत्ते पैंतीस, उसके बाद जाता है ये सेवनटीन वन ज़ा सेवनटीन। तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ फाइव की पावर टू मल्टीप्लाई बाय सेवनटीन। अब एक टू टाइम्स है वो स्क्वायर के साथ कैंसिल होके रूट बाहर फाइव आ जाएगा और यहाँ पे अंडर रूट सेवनटीन आ जाएगा और इधर बी सी और ये एब्सोल्यूट वैल्यू के सिंबल, इसको हम हाईलाइट कर लेते हैं तो बी सी जो है वो भी हमारे पास आ चुका है। इसको यहाँ से मिटा देते हैं और आगे चलें तो अब इसको भी मिटा देते हैं यहाँ से X one Y one X two Y two और यहाँ पे ब्रैकेट भी उड़ गया साथ में, ये ऐसे। अब हम बी सी भी मालूम हो गया, अब हम मालूम करेंगे ए सी। तो चलिए ये हमारा एक्स वन है, ये हमारा एक्स टू है, ये हमारा वाई वन है और ये हमारा वाई टू है। तो नीचे लिख देते हैं यहाँ पे ए सी और यहाँ पे आ जाएगा root X two minus X one. तो ए सी के अंदर एक्स टू कौन सा है, माइनस टू और ज़ीरो, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस टू और ज़ीरो है, तो माइनस टू और माइनस ज़ीरो होल का स्क्वायर, फिर भी दरमियान में प्लस आता है, Y two minus Y one fifteen और सेवन है, तो यहाँ पे चलेंगे तो फिफ्टीन माइनस सेवन और होल का स्क्वायर, और यहाँ पे अब आएंगे तो माइनस टू होल का स्क्वायर प्लस और फिफ्टीन में से सेवन गए तो आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह छः सात आठ, आठ बच गए, तो एट होल का स्क्वायर और यहाँ पे ये आ जाएगा। उसके बाद टू टू दा कितना होता है positive four plus eight eight दा कितना होता है सिक्सटी फोर और ये टोटल हो जाएगा सिक्सटी एट। अब इसको अगर करके देखें मज़ीद फैक्टराइज तो सिक्सटी एट, तो यहाँ पे आ जाएगा टू थ्री द सिक्स, टू फोर ज़ एट, फिर टू पे जाता है टू वन ज़ टू, टू सेवन ज़ फोर्टीन, फिर सेवनटीन पे तो ये सेवनटीन और यहाँ पे आ जाएगा टू की पावर टू मल्टीप्लाई बाय सेवनटीन, फिर आ जाएगा टू अंडर रूट सेवनटीन और यहाँ पे आ जाएगा ए सी और इसको हम कर देंगे हाईलाइट। तो ये तीन लाइनें हमारे पास आ गई। इन तीन लाइनों से जैसे अगर इसको मैं लाइन नंबर वन का नाम दे दूं, इसको लाइन नंबर टू का नाम दे दूं, वैसे दे नहीं रहा, समझाने के पॉइंट ऑफ व्यू से दे रहा हूँ, ठीक है।
तो इसको तीन लाइनें, तो ये तीन लाइनें हैं ना, इन तीन लाइनों की मदद से हमें पता चल सकता है कि ये तीन पॉइंट्स कोलिनियर हैं या नहीं है। अब सवाल पैदा होता है कैसे, तो देखिए इन तीन लाइनों में से कोई सी दो लाइन अगर आप ऐड कर लो, जमा कर लो और बदले में तीसरी लाइन उसके बराबर आ जाए तो समझ लो ये पॉइंट्स कोलिनियर हैं, अदरवाइज कोलिनियर नहीं है। काफ़ी बच्चों को समझ में नहीं आया होगा, मैं इसको प्रैक्टिकली समझाने के पॉइंट ऑफ व्यू से आ, लिखता हूँ। मिसाल के तौर पर तीन लाइनें थी ना हमारे पास, ए बी, ठीक है, ये ये रफ अमल है समझाने के लिए। लाइन ए बी थी हमारे पास, और कौन सी थी, बी सी थी लाइन हमारे पास, और ए सी थी जो ऊपर नजर आई। ये तीन लाइनें थी। ए सी किसके इक्वल है, टू अंडर रूट सेवनटीन के इक्वल है। इसी तरह बी सी किसके इक्वल है, फाइव सेवनटीन के इक्वल है, तो यहाँ पे फाइव सेवनटीन लिख दो। और इसी तरह और ए बी किसके इक्वल है, थ्री सेवनटीन के, तो यहाँ पे मैं लिख दूँ अगर थ्री सेवनटीन। तो अब देखिए मैं ये बात बोल रहा हूँ कि अगर इन तीनों यानी कि लाइनों में से कोई सी दो लाइन अगर जमा करें तो तीसरी बन जाए। मिसाल के तौर पे इन दोनों को जमा करूं अगर मैं, तो बदले में ये वाली लाइन बन जाए तो it's mean collinear होंगे। या फिर मैं ऐसे भी कर सकता हूँ, इन दोनों को जमा करूं और बदले में ये वाली लाइन आ जाए तो तो भी ये कोलिनियर होंगे। इसी तरह ऐसे भी चेक कर सकता हूँ कि इसको और इसको जमा करूँ और बदले में ये लाइन इसके इक्वल आ जाए तो तब भी कोलिनियर होंगे। यानी कोई सी दो जमा करो और तीसरी आ जाए तो कोलिनियर है, अदरवाइज नहीं है। तो क्या ये चीज़ यहाँ पे होती है? यस बिल्कुल होती है। आ, अंदर तो सबके अंडर रूट सेवनटीन ही है, इसलिए उसको कंसीडर ना भी करो करो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बाहर के नंबर अलग हैं। तो देखिए साफ पता चल रहा है थ्री और टू को अगर मैं ऐड करूंगा तो मेरे पास फाइव आ जाएगा। तो जिसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि लाइन ए बी और लाइन ए सी को जब मैं जमा करूंगा तो लाइन बी सी आ जाती है। तो that mean के ये कोलिनियर है, इस तरह से पता चलता है, ठीक है। अब इसको मैं मिटा देता हूँ क्योंकि समझ आपने लिया, और इसको प्रैक्टिकली आप लिख के कैसे दिखाओगे, इसको टू को भी मिटा दूं, कहीं ऐसे बनाओ कि बच्चे इसको वन टू थ्री इक्वेशन का नाम दे दें। और अब आप इसके बाद यहाँ पर लिखेंगे नाउ. नाउ लिखने के बाद कौन कौन सी लाइन थी, आ, के लाइन ए बी, ठीक है, और लाइन सेगमेंट यानी और कौन सी थी, प्लस ए सी, इनको अगर मैं जमा करूंगा तो मेरे पास बी सी आ जाएगा, इसलिए ये कोलिनियर्स हैं। तो जमा करके भी हम प्रैक्टिकली दिखा देते हैं। ए बी किसके इक्वल था, टू सेवनटीन, मुझे ज़ुबानी याद है, टू अंडर रूट सेवनटीन, और ए सी कितना था, A C three under root seventeen था। आप ऊपर करके देख लीजिएगा, ठीक है। सॉरी, यहाँ पे ए बी है थ्री के और ए सी है टू के, तो मैं यहाँ गलत कर रहा था, ए सी है टू के अभी गलती हो जाती, ए सी है टू के, ए बी है थ्री के, अब सही है ये। और बी सी किसके इक्वल है, ये है फाइव अंडर रूट सेवनटीन। अब इसको ऐड करो तो ऐड करेंगे हम अंडर रूट सेवनटीन कॉमन ले लो तो अंदर क्या बच जाएगा थ्री प्लस टू, और यहाँ पे ये फाइव अंडर रूट सेवनटीन ऐसे ही चलता रहेगा। अब ये तीन और दो क्या हो गए पाँच, तो पाँच को पहले लिख लो मल्टीप्लाई में कोई भी चीज़ पहले, यानी कि इसको चाहे तो आप ऐसे लिखो तब भी ठीक है, चाहे आप इसको ऐसे लिखो तब भी ठीक है। ये दोनों हो तो मल्टीप्लाई रहे हैं ना, तो इसलिए फाइव को शुरू में लिख देंगे ताकि देखने में भला लगे ये, और इधर फाइव अंडर रूट सेवनटीन। तो देखिए आ, ये दोनों लाइनें जो हैं वो मिला के ये लाइन बना रही है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि पॉइंट्स जो हैं वो आपस में कोलिनियर होंगे। तो इसलिए कंक्लूजन भी लिख देते हैं यहाँ पर, इसको करते हैं थोड़ा सा ऊपर और यहाँ पे लिखता हूँ सिंस ए बी लाइन और कौन सी प्लस बी सी तो नहीं, ए सी, ठीक है, is equal to B C, क्योंकि ये दोनों इसके बराबर हैं, सो या हेंस इसलिए the given points are collinear. तो ये आ गया हमारा कंक्लूजन। और अब यहाँ पर एक लास्ट अहम सवाल जो है रह गया, आप लोगों के माइंड में रहना चाहिए कि सर आपने बोला था कि कोई भी पॉइंट्स अगर एक स्ट्रेट लाइन में हो तो वो कोलिनियर कहलाते हैं, तो लेकिन इस क्वेश्चन में तो आपने सोल्यूशन के अंदर ये किया कि कोई से दो लाइंस तीसरी के इक्वल आ जाए तो वो कोलिनियर होंगे, तो ये दोनों में फ़र्क है। एक्चुअली दिखने में फ़र्क है लेकिन एक्चुअली में फ़र्क नहीं है। कैसे? मिसाल के तौर पे इसका नाम मैं ए रख दूं, ठीक है, इसका नाम मैं पॉइंट बी रख दूं और इसका नाम पॉइंट सी रख दूं, और ये समझ लें कि यही वो क्वेश्चन है जो आपके अंदर सवाल के अंदर दिया गया। तो देखिए अगर यहाँ से यहाँ तक मैं टू सेंटीमीटर रख दूं और यहाँ ए से सी तक रख दूं थ्री, तो आपको क्या पता चल रहा है कि टू प्लस थ्री मिलके क्या बना रहे हैं इज इक्वल टू फाइव। तो पता क्या चला, ए बी और ए सी, ठीक है, ऐसे ही है ना, ए बी और ए सी ये मिलके क्या बना रहे हैं बी सी। तो देखिए यहां से यहां तक का जो डिस्टेंस है वो क्या हो गया बी सी। तो यानी कि ये एक प्रैक्टिकली हमें पता चल जाता है इस बात का कि कोई सी दो लाइनें जो हैं अगर वो मिलकर तीसरी लाइन भी क्वेश्चन में जो दी गई है उसको बना रही हो तो इसका मतलब ये होगा कि वो पॉइंट सारे कोलिनियर हैं। तो I hope नहीं समझ में आया। क्वेश्चन नंबर फोर बिल्कुल ऐसा है, उसके अंदर मैंने काफ़ी मेहनत की है ये बात समझाने को समझाने की, तो इस उसको देख लीजिए आपको समझ में आ जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर सेवन आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, जिसमें क्या बोला जा रहा है कि वेरीफाई, साबित करके दिखाए whether or not the points O A B are vertices of an equilateral triangle, के ये जो पॉइंट्स हैं ओ ए बी ये इक्विलेटरल ट्रायंगल के वर्टिसेस हैं या नहीं है, इस बात को साबित करके दिखाना है। तो आसान सा सवाल है, आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि इक्विलेटरल ट्रायंगल कौन सी होती है। एक ऐसी ट्रायंगल होती है जिसकी तीनों साइड्स जो होती हैं वो इक्वल होती हैं।
तो कोई भी ट्रायंगल तीन लाइनों से मिलकर बनती है। तो अगर इक्विलेटरल ट्रायंगल की बात की जा रही है तो ये वाली साइड, ये वाली साइड और ये वाली साइड बराबर होंगी तो वो इक्विलेटरल ट्रायंगल कहलाएगी। तो आसान सा है फिर तो। मैं क्या करूँगा, पहले तीन लाइनें मालूम कर लूँगा, ओ ए, फिर मालूम करूँगा ए बी, फिर उसके बाद मालूम करूँगा ओ बी। तो तीन लाइनें होंगी। अगर ये तीनों लाइनें एक जितनी हुई, एक दूसरे के बराबर हुई, तो it's mean equilateral triangle है, अदरवाइज ये नहीं है। तो चलिए इसको मालूम करते हैं, इसको मिटाते हैं। मिटाने के बाद क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए मैं यहाँ पे लिखूंगा सोल्यूशन। सोल्यूशन लिखने के बाद जो गिवन पॉइंट्स हमें दिए गए हैं वो हम लिख लेते हैं। सोल्यूशन के अंदर ओ दिया गया है, ओ ज़ीरो और ज़ीरो के बराबर है, ए दिया गया है, ए अंडर रूट थ्री और वन के इक्वल है, और बी दिया गया है हमें और बी बराबर है किसके, अंडर रूट थ्री और माइनस वन के। तो ये तीनों पॉइंट्स आ गए। अब हम डिस्टेंस फार्मूले को इस्तेमाल करेंगे तो स्टेटमेंट लिख देते हैं। तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख दी। सबसे पहले ए बी का डिस्टेंस, ए बी तो इसमें है ही नहीं, सॉरी, इसमें ओ ए है, तो सबसे पहले ओ और ए का डिस्टेंस मालूम कर लेते हैं। इक्वल टू एक्स टू कितना है, एक्स टू है अंडर रूट थ्री, तो अंडर रूट थ्री आ जाएगा। उसके बाद क्या आ जाएगा, यहाँ पे रूट का साइन भी डाल देते हैं पहले, और उसके बाद माइनस यहाँ पे आ जाएगा एक्स वन ज़ीरो है तो under root three minus zero whole का स्क्वायर, फिर प्लस उसके बाद वाई टू कितना है वन माइनस ज़ीरो होल का स्क्वायर। अब इसको फर्दर आगे चला सकते हैं तो ये हो जाएगा अंडर रूट थ्री होल का स्क्वायर प्लस वन होल का स्क्वायर, जो कि वन ही होता है, तो इसको ऐसे ही लिख देते हैं, अगले स्टेप में करते हैं। ये ऐसे आ जाएगा, स्क्वायर रूट से ख़त्म हो जाएगा तो थ्री प्लस वन का स्क्वायर वन होता है, तो यहाँ पे ये आ जाएगा और फोर आ जाएगा और आगे चलेंगे तो टू आ जाएगा। तो ओ ए हमारे पास कितना आया, टू के इक्वल आ गया। इसको कर लेते हैं यहाँ से हम हाईलाइट। आगे अगर चलें तो आगे अब मालूम करते हैं, इसको भी मिटा लेते हैं यहाँ से। अब हमें ए बी की मालूम करनी है तो ये एक्स वन आ गया और ये एक्स टू आ गया, ये वाई वन आ गया और ये वाई टू आ गया। तो अंडर रूट थ्री और अंडर रूट थ्री है, तो यहाँ पे क्या था ए बी, तो यहाँ पे लिख लेता हूँ मैं ए बी और यहाँ पे ये रूट, और भूल गया अगेन से, थ्री थ्री है अंडर रूट, तो यहाँ पे आ जाएगा under root three minus under root three और ये स्क्वायर, उसके बाद आ जाएगा प्लस और माइनस वन और one, minus one minus one is equal, sorry whole का स्क्वायर, क्योंकि दरमियान में भी माइनस आता है। इसके बाद आगे चलेंगे तो ये कितना हो जाएगा, ये एक प्लस का एक माइनस का है तो ये ज़ीरो हो जाएगा, ज़ीरो का स्क्वायर भी ज़ीरो ही होता है, और ये हो जाएगा माइनस टू होल का स्क्वायर और यहाँ पे ये रूट का साइन, और ये हो जाएगा माइनस टू का स्क्वायर कितना होता है फोर, और फोर का स्क्वायर रूट कितना होता है टू। तो ए बी लाइन सेगमेंट हमारे पास टू आ गया, इसको भी हाईलाइट कर लेते हैं, ठीक है। अब तीसरे की तरफ चलें तो इसको करते हैं ऊपर और इनको देते हैं यहाँ से मिटा। तो अब ओ और बी का डिस्टेंस मालूम करेंगे तो ये हमारे पास एक्स वन एक्स टू वाई वन और वाई टू आ जाएगा। तो under root three minus zero बनता है, तो इसको करते हैं थोड़ा सा ऊपर, under root three minus zero. तो यहाँ पे लिख लेता हूँ, हम क्या मालूम करने जा रहे हैं, हम मालूम करने जा रहे हैं ओ बी। तो यहाँ पे आ जाएगा ओ बी और यहाँ पे ये, यहाँ पे रूट, और मैं भूल चुका क्या था, under root three minus zero, तो यहाँ पे आ जाएगा under root three minus zero, x two x, x two में से एक्स वन निकाल दिया, उसके बाद प्लस वाई के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो माइनस वन और ज़ीरो, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस वन और ज़ीरो होल का स्क्वायर। आगे अगर चलें तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा three, sorry under root whole का square plus minus one whole का स्क्वायर, और यहाँ पे ये हो जाएगा, ये इससे कैंसिल हो जाएगा तो पीछे बच जाएगा थ्री, और माइनस वन का स्क्वायर कितना होता है, वन ही होता है, तो यहाँ पे प्लस वन आ जाएगा और रूट आ जाएगा, और ये हो जाएगा फोर का स्क्वायर, और ये इक्वल होता है, अगर ऊपर करके दिखाऊं तो टू के। तो ओ बी भी हमारे पास क्या आया, वो आ गया वो टू। तो तीनों लाइनें एक दूसरे के बराबर हैं, that mean कि ये इक्विलेटरल ट्राइंगल है। ये भी टू आ गया, ठीक है, ये भी टू आया और ये भी टू आया, सॉरी आपको नज़र नहीं आया, अब नज़र आ गया होगा। तो कंक्लूजन यहाँ पे लिख देते हैं, हियर यहाँ पर ओ ए लाइन सेगमेंट बराबर है, और कौन सा ओ ए के बाद ए बी मालूम किया है, तो ए बी के लाइन सेगमेंट के और ये दोनों बराबर किसके हैं, ओ बी के। तो तीनों लाइनें लाइन सेगमेंट एक दूसरे के बराबर हैं, तो ये इक्विलेटरल ट्रायंगल ही बना रही हैं। तो यहाँ पे लिख देता हूँ स्टेटमेंट में, तो ये मैंने कंक्लूजन लिख दिया, so given points are the vertices of an equilateral triangle, हमने प्रूव कर दिया। तो I hope ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। अगले की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर एट आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसको एक बार पढ़ लेते हैं कि इसमें क्या बोला जा रहा है। इसमें बोला जा रहा है शो that, आपने साबित करके दिखाना है point A B C and D are vertices of a rectangle के point A B C D जो हैं ये क्या एक रेक्टेंगल के वर्टिसेस हैं, इस बात को आपने शो करके दिखाना है, साबित करके दिखाना है। आगे क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, find the lengths of its diagonal, और इस रेक्टेंगल के जो डायगोनल्स होंगे उनकी आपने लेंथ मालूम करनी है, और साथ में ये भी बताना है कि are they equal और, और वो इक्वल हैं या नहीं है। तो क्वेश्चन थोड़ा सा लंबा है, क्वेश्चन को दो हिस्सों में तकसीम कर लेते हैं। पहले हिस्से में हम ये साबित करके दिखा देते हैं कि point A B C D जो है वो रेक्टेंगल के वर्टिसेस हैं या नहीं हैं। क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम क्या लिखते हैं यहाँ पे सोल्यूशन, तो यहाँ पे लिख लेता हूँ सोल्यूशन। सोल्यूशन लिखने के बाद जो है एक रेक्टेंगल भी बना लेते हैं। तो यहाँ पे एक ऐसे कोशिश करता हूँ, मेरी ड्राइंग अच्छी नहीं है, गलती निकालने की बजाय समझने के पॉइंट ऑफ व्यू से बस कोशिश करिएगा कि सर ने समझाने के लिए बताई है। तो रेक्टेंगल किसे बोलते हैं? रेक्टेंगल एक ऐसी फिगर होती है जिसमें ऑपोजिट साइड जो है, जैसे एक ये और एक ये, ये दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट है ना, ये दोनों एक दूसरे के इक्वल हों, और ऑपोजिट साइड्स कौन सी है, ये और ये, तो ये भी एक दूसरे के इक्वल हों। तो क्या डेफिनेशन बनी, एक ऐसी फिगर जिसमें दो ऑपोजिट साइड जो होती हैं एक दूसरे के इक्वल होती हैं वो रेक्टेंगल कहलाती है। तो इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अगर मैं बात करूं तो चार पॉइंट्स दिए गए हैं, तो इसको कर रख लेते हैं पॉइंट ए का नाम, इसको रख देते हैं पॉइंट बी का नाम, इसको रख देते हैं सी का नाम, इसको रख देते हैं डी का नाम। ये एक्चुअली में ए बी सी डी मिलके रेक्टेंगल बना रहे हैं या नहीं बना रहे तो हमें कैसे पता चलेगा? तो आसान सी बात है, डिस्टेंस फार्मूले की मदद से हम पहले ए बी मालूम कर लेंगे, फिर बी सी मालूम कर लेंगे, फिर सी डी मालूम कर लेंगे और फिर ए डी या डी ए मालूम कर लेंगे। और उसके बाद हम ये देखेंगे कि ए बी जो है वो इक्वल आता है डी सी के, अगर इक्वल आता है तो ठीक हो गया। एक शर्त तो ये थी ना दो ऑपोजिट साइड्स और बराबर हों, तो उसके बाद देखेंगे ए डी जो है वो बी सी के बराबर आता है। अगर ये दोनों इसके इक्वल हों और ये दोनों एक आमने सामने वाली चीज़ें इक्वल होंगी तो हमारा जवाब ठीक हो जाएगा। तो काफ़ी हद तक समझाने की कोशिश की है, समझ भी आ गई होगी। फर्दर अब क्वेश्चन करूंगा तो बाकी की जो समझ है वो उसमें आपको आ जाएगी। तो चलिए यहाँ पे लिखते हैं गिवन। गिवन जो हमें दिए गए हैं पॉइंट्स, तो एक ए पॉइंट दिया गया है जो कि कितना है माइनस सिक्स और माइनस फाइव, और साथ में कौन सा दिया गया है, एक हमें बी पॉइंट दिया गया है जो कि क्या है फाइव और माइनस फाइव, और एक सी पॉइंट दिया गया है जो कि कितना है फाइव और माइनस एट, और एक डी पॉइंट दिया गया है जो कि कितना है माइनस सिक्स और माइनस एट। तो ये ए बी सी डी हमारे पास चार पॉइंट्स आ गए। अब डिस्टेंस फार्मूले को इस्तेमाल करते हैं तो यहाँ पे लिख देता हूँ। तो ये मैंने लिख दिया बाय यूजिंग डिस्टेंस फार्मूला। और डिस्टेंस फार्मूला क्या होता है, डिस्टेंस फार्मूला होता है डी इज इक्वल टू, यहाँ पे ये रूट आ गया जो कि गलत डाला है, दोबारा डाल लेते हैं, यस अब सीधा है। इसके बाद जो है फार्मूला होता है एक्स टू में से एक्स वन निकालते हैं, तो यहाँ पे ये आ, इसका स्क्वायर आ गया, उसके बाद प्लस और वाई टू में से वाई वन निकालते हैं तो इसका स्क्वायर आ गया। तो अब हम जो है सबसे पहले क्या मालूम करेंगे, ए बी मालूम करेंगे। तो यहाँ पे लिख लेता हूँ ए बी और ये एब्सोल्यूट वैल्यू के सिंबल, और यहाँ पे ऐसे ये रूट का सिंबल डाल देते हैं। अब आ, यानी कि पॉइंट अगर लिख भी दूँ यहाँ पे माइनस सिक्स, और आप लोगों को ताकि अच्छे से समझ में आए माइनस सिक्स माइनस फाइव, ये हमारा ए हो गया। बी क्या है फाइव और माइनस फाइव, ये हमारा एक्स वन हो गया, ये हमारा एक्स टू हो गया। तो फाइव माइनस सिक्स बनता है, तो यहाँ पे लिख लूँगा five minus into minus six और ये होल का स्क्वायर आ गया, ठीक है। उसके बाद प्लस और यहाँ पे y two minus y one में आ, ये हमारा वाई वन है और ये हमारा वाई टू है, तो माइनस फाइव और माइनस फाइव, तो यहाँ पे आ जाएगा Minus five minus into minus five और यहाँ पे स्क्वायर, तो वैल्यूज पुट हो गई। इसके बाद आगे चलेंगे तो फाइव प्लस सिक्स होल का स्क्वायर, इधर चलेंगे तो minus five plus five whole का स्क्वायर, और ये हमारा साथ साथ इसके रूट भी चलता आ रहा है। तो पाँच और छः कितने होते हैं, ग्यारह, ग्यारह का स्क्वायर, और यहाँ पे ज़ीरो का स्क्वायर तो ज़ीरो ही होता है, तो प्लस ज़ीरो डाल दो और यहाँ पे ये ऐसे हो जाएगा। फर्दर आगे चलें तो ये हो जाएगा स्क्वायर रूट से कैंसिल हो जाएगा तो पीछे ओनली अलेवन बच जाएगा। तो ए बी जो है वो डिस्टेंस ए बी का कितना है, अलेवन आ गया। आप इसको ऐसे भी कर सकते हो जैसे पिछले क्वेश्चन में कहते हैं कि स्टेप डाल ही देता हूँ, शायद कुछ को मसला ना हो, ऐसे कर लो, ठीक है। और उसके बाद ए बी यहाँ पे दोबारा से लिख लो और यहाँ पे आप इसका कैलकुलेटर पे रूट लोगे तो अलेवन यहाँ पे आ जाएगा। तो ये हमने ए बी मालूम कर लिया, इसको हम कर लेते हैं हाईलाइट, ठीक है। इसके बाद दो अपोजिट साइड बराबर होनी चाहिए, तो ए बी के अपोजिट क्या है, डी सी। तो अब डी सी की भी वैल्यू लिख लेते हैं। डी किसके इक्वल है, डी है माइनस सिक्स और माइनस एट के, और इधर से देखें तो सी किसके इक्वल है, फाइव और माइनस एट के। तो इन दोनों की भी लेंथ मालूम कर लेते हैं। तो यहाँ से चलेंगे नीचे और लिख लेते हैं डी सी। तो यहाँ पे आ गया हमारा डी सी, ये ऐसे, और यहाँ पे आ गया रूट। तो डी सी में एक्स वन ये हो गया, एक्स टू ये हो गया, तो फाइव माइनस सिक्स आ गया। तो यहाँ पे five minus into minus six और ये स्क्वायर ब्रैकेट डाल देते हैं, स्क्वायर फिर plus y two minus y one, ये वाई वन है और ये वाई टू है, तो माइनस एट और माइनस एट है, तो यहाँ पे भी आ जाएगा minus eight minus into minus eight और ये स्क्वायर ब्रैकेट और ये वैल्यूज पुट हो गई। इसके बाद क्या बन जाएगा, फाइव प्लस सिक्स और होल का square is equal to minus eight plus eight whole का स्क्वायर, ये इसके ऊपर रूट आ गया। इसके बाद आगे अगर चलें तो कितना हो जाएगा, अलेवन होल का स्क्वायर प्लस ज़ीरो, और फर्दर आगे चलें तो वैसे ही वन ट्वेंटी वन और नीचे आ जाएगा अलेवन। तो डी सी जो है वो हमारे पास कितना आ गया, वो भी अलेवन आ चुका है। तो जैसे रेक्टेंगल कौन सी होती है जिसमें दो अपोजिट साइड बराबर हों, तो ये वाली साइड तो इस साइड के बराबर हमने प्रैक्टिकली सॉल्व करके दिखा दी। अब हम बात करते हैं इस वाली साइड पे और इस वाली साइड पे। तो थोड़ी खिचड़ी ज़्यादा हो गई है, इन एक्स वन एक्स टू को मैं ख़त्म करता हूँ। तो इधर से ये मिटा देते हैं, इधर से ये मिटा देते हैं, इधर से ये, इधर से ये। अब आपको समझने में आसानी होगी। तो चलिए अब हम क्या मालूम करेंगे, अब हम ए डी मालूम कर लेते हैं। तो यहाँ पे लिखता हूँ ए डी, ये हो गया सीधी, और इधर रूट आ गया। ए डी में अब एक्स वन एक्स टू कौन से होंगे, इसको नाम एक्स वन का दे देता हूँ, इसको एक्स टू का, इसको वाई वन का, इसको वाई टू का दे देते हैं। तो एक्स वन क्या है minus six, sorry X two क्या है माइनस सिक्स और एक्स वन क्या है वो भी माइनस सिक्स है। तो चलिए minus six minus into minus six और ये हो गया होल का स्क्वायर प्लस उसके बाद वाई टू और वाई वन का भी देख लेते हैं क्या हिसाब किताब है। माइनस एट और माइनस फाइव, यानी माइनस एट और माइनस फाइव। तो पहले आएगा ऊपर हो जाए यार माइनस एट, फिर माइनस इंटू माइनस फाइव आ जाए, क्योंकि दरमियान में तो माइनस आता है ना फार्मूले के अकॉर्डिंग, यानी कि मुझे एक तो बता के ही सुकून मिलता है, यानी ये फार्मूले के अकॉर्डिंग ये माइनस होता है, शायद कुछ को मसला हो। आगे चलें तो minus six plus six whole का square plus minus eight plus five और ये भी आ गया होल का स्क्वायर और यहाँ पे आ गया ये। फर्दर चलें तो ज़ीरो होल का स्क्वायर और इधर आए तो प्लस और आठ में से पाँच गए तो माइनस थ्री होल का स्क्वायर और उसके बाद ज़ीरो तो ज़ीरो ही होता है, इसको लिखने की ज़रूरत नहीं है। और माइनस थ्री का स्क्वायर क्या हो जाएगा पॉजिटिव नाइन और पॉजिटिव नाइन का रूट लेंगे तो ये थ्री के इक्वल हो जाएगा। तो ए डी हमारे पास कितना आया थ्री के, इसको कर लेते हैं हाईलाइट। अब चलते हैं ऊपर, ए डी के ऑपोजिट कौन सा है, ए डी के ऑपोजिट बी सी है, तो यहाँ पे इसको एक्स वन, इसको एक्स टू, इसको वाई वन, इसको वाई टू। तो पहला क्या है फाइव और माइनस फाइव, तो यहाँ पे एक तो कुछ भी बी सी, ठीक है, तो यहाँ पे लिख लेते हैं बी सी और इधर आ जाएगा रूट और फाइव टू था एक्स वन और एक्स एक्स टू फाइव था और एक्स वन जो है वो भी फाइव था, प्लस माइनस मुझे भूल गया, इस दोनों पॉजिटिव फाइव हैं, तो ये आ जाएगा होल का स्क्वायर प्लस और इधर y के देखें तो माइनस एट और माइनस फाइव, माइनस एट ऊपर कहाँ चला गया भाई, नीचे माइनस एट और माइनस फाइव, माइनस एट और माइनस फाइव और ये आ गया स्क्वायर। इसकी वैल्यूज़ खोलें तो ये हो जाएगा plus five minus five zero का स्क्वायर, इधर चलें तो minus eight plus five whole का स्क्वायर और ये भी वही पीछे की तरफ ज़ीरो का तो लिखते नहीं है, तो माइनस थ्री होल का स्क्वायर और उसके बाद क्या हो जाएगा थ्री थ्री द नाइन, तो ये हो गया नाइन और पॉजिटिव उसके बाद आ जाएगा ओनली नाइन, तो ये हमारे पास बी सी लाइन आ गई, ठीक है, क्योंकि नाइन का रूट क्या होता है थ्री होता है। तो अब देखिए ये भी दोनों एक दूसरे के इक्वल हैं, तो ये वाला थ्री और ये ये दोनों साइड भी एक दूसरे के ऑपोजिट हैं। तो एक बात तो पता, सॉरी चली गई लाइन, ऐसे दोबारा आ गई। तो यहाँ से हमें क्या बात पता चली, यहाँ से हमें ये बात पता चली कि ये वाली दो लाइनें और ये सॉरी ये दो लाइनें भी एक दूसरे के इक्वल हैं और ये दो लाइनें भी एक दूसरे के इक्वल हैं। तो इसलिए नीचे जो है अब मैं कंक्लूजन लिख दूंगा, कंक्लू इसको मिटा देता हूँ मैं, आप लोग भी ये पेंसिल से कर लीजिएगा अगर आपके पास ज्योमेट्री बॉक्स में पेंसिल है, और बाद में मिटा दीजिएगा वरना बचगाना सी बात लगेगी। और यहाँ पे कंक्लूजन लिख लेते हैं। सो सो के बाद आ, क्या लिखें, ए बी जो है वो डी सी के इक्वल है, तो यहाँ पे लिख लेता हूँ लाइन ए बी इक्वल है डी सी के, इधर भी ऐसे डाल देते हैं, इधर भी ऐसे डाल देते हैं। और कौन सा है, और ए डी इक्वल है बी सी के, ऊपर फिगर में दिखा देता हूँ शायद कुछ को परेशानी हो जाए। यहाँ पे ए डी इक्वल आ गया बी सी के, तो ये भी नीचे लिख देते हैं, मेंशन कर देते हैं ए डी, सॉरी ज़्यादा ही ऊपर चला गया, A D is equal to B C के। तो दोनों ऑपोजिट साइड्स एक दूसरे के इक्वल हैं, तो उसको यहाँ पे लिख भी देते हैं। सो तो ये मैंने लिख दिया so opposite sides are equal. Actually मैं तो आपको जुबानी बता रहा हूँ ना, पेपर में तो जुबान थोड़ी जाएगी, वहाँ पर तो आपका लिखा हुआ आएगा ना। तो अब यानी जो मैंने आपको समझाया है वो सारा मेंशन कर दिया, आ, चारों की लेंथ मालूम की और यहाँ पे इन दोनों को एक दूसरे के इक्वल कर दिया और नीचे कंक्लूजन लिख दिया। तो आ, कोई भी फिगर रेक्ट एंगल, यानी कि एक बात तो हमें पता चल गई क्या कि ये पॉइंट्स जो हैं वो रेक्ट एंगल बना रहे हैं, लेकिन यहाँ पे अब नई बात आपको पता चलेगी जो आ, जो कि इस क्वेश्चन को और ज़्यादा आसान भी कर सकती है और मुश्किल भी कर सकती है, लेकिन समझ में आ जाए तो आसान है, क्योंकि क्वेश्चन नंबर नाइन जो है बिल्कुल वही है। अगर क्वेश्चन नंबर एट को आप अच्छे से समझ लोगे तो नाइन आपको समझना नहीं पड़ेगा। आ, तो कोई भी दो ऑपोजिट साइड्स जो है वो रेक्ट एंगल में भी बराबर होती है और पैरेललोग्राम में भी बराबर होती है। अब पैरेललोग्राम कौन सी फिगर होती है, तो इस किस्म की फिगर होती है पैरेललोग्राम। अब देखिए आ, कैसे पता चलेगा, यानी कि अगर मैं आ, इधर ए बी सी डी कर दूं तो अब अब इसके अंदर भी ये और ये साइड इस साइड के बराबर है और ये साइड जो है वो इस साइड के बराबर है। तो अब यहाँ पे कंफ्यूजन क्रिएट हो जाती है कि ऑपोजिट साइड्स का इक्वल होना काफ़ी नहीं है, ये बात मेंशन करने के लिए कि ये चार पॉइंट्स जो हैं रेक्ट एंगल से बिलोंग करते हैं या नहीं करते। तो अब दूस, दूसरी चीज़ क्या, यानी कि अब हमें कैसे पता चलेगा कि ये ये पॉइंट जो है रेक्ट एंगल के हैं या पैरेललोग्राम के हैं। तो इसके इस इस चीज़ को वाज़े करने के लिए यहाँ पे एक नई बात अब आप, आप, आप लोगों को सीखने को मिलेगी। इसको मिटा देता हूँ पहले ताकि वो बता सकूं कि रेक्ट एंगल में हर एंगल जो है वो 90 डिग्री का होता है, ठीक है, यहाँ पे यहाँ पे, लेकिन पैरेललोग्राम के अंदर 90 डिग्री का नहीं होता, ये फर्क है। तो अब समझ में आया क्वेश्चन का कि हम यहाँ तक तो पहुंच गए कि ये चारों पॉइंट्स मिलके या तो पैरेललोग्राम बना रहे हैं या रेक्टेंगल बना रहे हैं, लेकिन अब आगे हम क्या वेरीफाई करेंगे? आगे हम ये वेरीफाई करेंगे कि हम देखेंगे कि ये चारों मिलके 90 डिग्री का एंगल बना रहे हैं। अगर तो 90 डिग्री का एंगल बना रहे हैं तब तो ये रेक्टेंगल के वर्टिसेस हैं, और अगर 90 डिग्री का एंगल नहीं बना रहे तो ये पैरेललोग्राम के वर्टिसेस हैं। तो इसके बाद सवाल ये पैदा होता है कि आ, सर कैसे पता चलेगा कि ये रेक्टेंगल जो है 90 का एंगल बना रही है या नहीं बना रही। तो दोबारा इस चीज़ के लिए हमें पिक्चर की तरफ जाना पड़ेगा। ये फिगर आ गई। आ, तो हम क्या करेंगे, इसके आ, चाहे तो ए सी के हिसाब से भी मालूम कर सकते हैं हम, और डी बी के हिसाब से भी मालूम कर सकते हैं, क्योंकि चारों नब्बे के बराबर होते हैं। तो हम इसके इक्वल मालूम, यानी इसके हिसाब से मालूम कर लेते हैं कि ए सी। तो अब देखिए किसी भी रेक्टेंगल को अगर इस तरह से मैं दरमियान से यानी इसको कट कर दूं, इसको इसको बोलते हैं, ये जो आपके क्वेश्चन में आगे लिखा हुआ ना डायगोनल। तो अगर किसी, पहले ये भी साथ ही बता देता हूँ, अगर किसी यानी कि रेक्टेंगल के एक कॉर्नर से दूसरे कॉर्नर तक एक लाइन मिला दो तो इस लाइन को बोलते हैं डायगोनल, ठीक है। तो एक रेक्टेंगल में दो डायगोनल होती हैं, एक जैसे ये डल गई और एक ये ये डल गई। तो आपके क्वेश्चन में ये भी पूछा गया है कि लेंथ ऑफ डायगोनल क्या है और ये एक दूसरे के बराबर है या नहीं बराबर। तो ये चीज़ भी क्वेश्चन में हम बाद में मेंशन कर दूंगा, बहुत से टीचर्स तो पहले ही मेंशन करवा देते हैं, लेकिन मेरे मुताबिक पहले हम ये वेरीफाई कर लें कि ये वर्टिसेस जो हैं रेक्टेंगल के हैं या नहीं है, उसके बाद आ, ये हिस्सा मेंशन कर देंगे, ठीक है। तो दोबारा से आते हैं, कैसे पता चलेगा एंगल 90 का है या नहीं है। तो एक लाइन यहाँ पे ड्रॉ कर लेंगे और हम क्या करेंगे, इस एसी लाइन की लेंथ मालूम कर लेंगे। जब एसी लेंथ मालूम हो जाएगी एसी लाइन की, तो अब देखिए अब ये एक ट्रायंगल बन गई, राइट ट्रायंगल। राइट ट्रायंगल कौन सी होती है, जिसमें एक एंगल 90 डिग्री का होता है। तो हम क्या करेंगे, इस एंगल को मालूम कर लेंगे। अगर तो ये एंगल 90 डिग्री का निकल आया तो तो ये रेक्टेंगल के वर्टिसेस हो जाएंगे। तो चलिए ऐसे ही करते हैं। अब यहाँ पे एक और मुश्किल भी है। मुश्किल क्या है कि सर आ, कैसे मालूम करेंगे। तो सबसे पहले तो आ, इस लाइन की, एसी लाइन की हम यानी कि लेंथ मालूम कर लेते हैं, उसके बाद फर्दर बातें करेंगे। आ, तो यहाँ पे ये x1 हो जाएगा और ये x2 हो जाएगा, ये y1 हो जाएगा और ये माइनस एट वाई टू हो जाएगा। और नीचे चल के हम मालूम करते हैं लेंथ ऑफ लाइन AC। तो यहाँ पे आ गया नीचे, तो यहाँ पे लिखा नाउ, यहाँ पे लिखा लाइन AC जो हम मालूम करने जा रहे हैं, और AC मालूम करने जाएंगे तो ऊपर से वैल्यूज़ उतार लेते हैं। वैल्यूज़ उतारूं तो आ, ये है फाइव और माइनस सिक्स, तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा एक्स टू है five minus into minus six और ये स्क्वायर और ये क्लोज और यहाँ पे प्लस आ जाएगा और यहाँ पे आ जाएगा ऊपर, और उसके बाद वाई टू कितना है माइनस एट और माइनस फाइव, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस एट और माइनस फाइव और ये स्क्वायर ब्रैकेट आ गई और यहाँ से इसको ओपन करें तो फाइव प्लस सिक्स हो गया। होल का स्क्वायर प्लस इधर करें तो minus eight plus five whole का स्क्वायर हो गया। फर्दर आगे चलाएं तो फाइव और सिक्स कितने होते हैं, अलेवन होल का स्क्वायर और प्लस माइनस थ्री होल का स्क्वायर। फर्दर आगे चलें तो ये हो जाएगा one twenty one plus nine और ये आ गया हमारा वन थर्टी। तो एसी लाइन कितनी है, एसी लाइन हमारे पास आई वन थर्टी। तो अब अब आप लोग कह रहे होंगे कि सर लाइन तो पता चल गई, अब कैसे पता चलेगा नाइन्टी का है या नहीं है। तो आ, यहाँ पे मैं इसको मिटा के अगर मैं यहाँ पे लिख दूँ अंडर रूट थर्टी, ठीक है, तो इसकी लेंथ कितनी है अंडर रूट थर्टी। अब एक पाइथागोरस थ्योरम होता है और पाइथागोरस थ्योरम जो है वो हमेशा राइट ट्रायंगल के ऊपर ही अप्लाई होता है, ठीक है, इसलिए क्योंकि यहाँ पे राइट ट्रायंगल बन रही है, आ, क्योंकि एंगल नब्बे का है, दिखने में ही साफ पता चल रहा है, तो सिर्फ हम मैथमेटिकली प्रूफ करके दिखा रहे हैं। यानी कि अगर ये राइट ट्रायंगल यानी कि रेक्टेंगल होगी तो किसी भी रेक्टेंगल के अंदर राइट ट्रायंगल भी होती है, तो हम राइट ट्रायंगल के ऊपर एक थ्योरम अप्लाई करते हैं, पाइथागोरस थ्योरम। पाइथागोरस थ्योरम की खास बात क्या होती है, उसकी खास बात ये होती है कि जो हाइपोटेनस होता है, ये जिसको मैंने हाईलाइट किया, ये हाइपोटेनस, I think ये तो पता होगा कि ये हाइपोटेनस है, ये हमारा बेस है, ये हमारा एल्टीट्यूड है, ठीक है, जिसको हाइट भी बोलते हैं बाज़ लोग। तो पाइथागोरस थ्योरम क्या बोलता है, वो ये बोलता है पाइथागोरस साहब के जो हाइपोटेनस का स्क्वायर होता है वो बेस के और एल्टीट्यूड के स्क्वायर्स के सम के इक्वल होता है। तो अगर मैं इस लाइन का स्क्वायर ले लूं और इस लाइन का स्क्वायर ले लूं और इन दोनों लाइन के स्क्वायर को आपस में प्लस करवा दूं और वो इस हाइपोटेनस के इक्वल आ जाएगा, तो it's mean ये राइट ट्रायंगल है। अगर नहीं आया तो राइट ट्रायंगल नहीं है। तो चलिए मालूम करते हैं, आहिस्ता आहिस्ता समझ में आएगी। वीडियो को पीछे करिए, बार बार सुनिए। आ, मैं आप लोगों को ये जो वीडियो बना रहा हूँ ना समझाने के लिए, एक घंटा हो गया, कभी सोच रहा हूँ किस तरह से समझाऊँ, कभी सोच रहा हूँ किस तरह से समझाऊँ। बिना मेहनत के नसीब नहीं बदलता, नंबर तो बहुत दूर की बात है। तो इसलिए मेहनत करिए, वीडियो को पीछे करिए, आएगा समझ, ज़रूर आएगा, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे मेंशन कर देते हैं, ज़्यादा ऊपर चला गया, थोड़ा सा नीचे। Now applying by Pythagoras theorem, तो ये मैंने लिख दिया now by using Pythagoras theorem. Pythagoras theorem के अकॉर्डिंग क्या है आ, कि हाइपोटेनस जो कि क्या है, हाइपोटेनस ए सी है ना, ऊपर बाद में देख लीजिएगा, ए सी लाइन यानी हाइपोटेनस बराबर होता है, ऊपर से देखना पड़ेगा साथ साथ, आ, यानी कि ये हमारा ए सी हो गया, ठीक है, और बी सी और ए बी, ठीक है, इसके स्क्वायर के इक्वल होना चाहिए। ए बी का स्क्वायर प्लस और कौन सा था, ओ, बी सी, ठीक है, यहाँ पे आ जाएगा बी सी, ये सी ए। तो ये पाइथागोरस थ्योरम बोलते हैं कि अगर हाइपोटेनस का स्क्वायर आपके बेस के स्क्वायर और एल्टीट्यूड के स्क्वायर के सम के इक्वल आ जाता है तो आपकी जो राइट ट्रायंगल है उसमें, यानी कि आपकी जो ट्रायंगल है उसमें एक एंगल 90 डिग्री का जो कि राइट ट्रायंगल कहलाती है। एक तो समझा समझा के आ, तो चलिए अब वैल्यूज पुट करते हैं और पता चल जाएगा बराबर आता है या नहीं आता। तो ए सी कितना है ये तो आपको ऊपर ही नज़र आ रहा होगा 130, तो यहाँ पे आ जाएगा 130 होल का स्क्वायर। ए बी कितना है ये हमने ऊपर मालूम किया हुआ है, ए बी आ जा भाई, A B A B A B, ये सी ए हमारे पास आ गया ए बी, ठीक है। ये कितना है 11 के इक्वल, तो चला जा नीचे, इसको भी मसला होना है, तो यहाँ पे आ गया 11 होल का स्क्वायर और बी सी किसके इक्वल है, ऊपर आ जा, ये सी ए आ गया आपका बी सी, ठीक है। तो ये आ जाएगा यहाँ पे बी सी थ्री के इक्वल। ओपन करें तो ये इससे कैंसिल हो गया, तो कितना आ गया 130, 130 is equal to 121 plus three three the nine, तो 130 जो कि नहीं नज़र आ रहा आपको, अब नज़र आ रहा होगा 130 इज इक्वल टू 130। तो देखिए ये दोनों एक दूसरे के बराबर आ गया, तो it's mean हमने ये प्रूफ करके दिखा दिया उसको कागज़ के ऊपर भी, प्रैक्टिकली भी कि ये जो है लेंथ ये बराबर है इन दोनों के, यानी इस लेंथ का स्क्वायर जो है इन दोनों के लेंथ के स्क्वायर के बराबर है। तो इसका मतलब ये हुआ कि फाइनली ये रेक्ट एंगल जो है वो मौजूद है, या फिर कह लो कि ये जो पॉइंट्स क्वेश्चन में हमें दिए गए थे ये मिलके रेक्ट एंगल बनाती है। डन it, ठीक है, आपको ये बात प्रूफ मिल गया। तो इसलिए यहाँ पे अब स्टेटमेंट लिख देते हैं, इसको मिटाते हैं सबसे पहले, आ, क्योंकि ये मुझे ज़्यादा भरा भरा जो है वो आ, अच्छा फील नहीं करा रहा, इसको यहाँ से मिटा दिया। और अब देखिए इसके अंदर 90 डिग्री का नहीं है ना, तो इसलिए ये पैरेललोग्राम तो बिल्कुल भी नहीं है, इसलिए इसको भी यहाँ से हटा दो ताकि ज़्यादा स्पेस नज़र आए खुली खुली, तो थोड़ा कम कॉम्प्लिकेटेड फील हो। तो अब करते हैं इसको नीचे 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 लिखने के बाद यहाँ कंक्लूजन लिख देते हैं। देयरफॉर एंगल कौन सा था, फिर दोबारा ऊपर जाना पड़ेगा। एंगल हमने रखा था यहाँ पर यस बी, जो एंगल हमने मालूम करना होता है 90 डिग्री का उसको सेंटर में रखते हैं। तो ट्राई एंगल ए बी सी, तो ये ट्रायंगल ये यानी एंगल का सिंबल आ गया ए बी सी और ये इक्वल है 90 डिग्री के। तो नीचे कंक्लूजन में लिख दिया so the given points form a rectangle, क्योंकि एक एक यानी कि नब्बे का बना रहा है पैरेललोग्राम में, तो एक भी नब्बे का नहीं होता, तो इसलिए आ, ये पॉइंट जो क्वेश्चन में दिए गए हैं ये रेक्ट एंगल बना रहे हैं। तो क्वेश्चन का आधा हिस्सा हमने मुकम्मल कर लिया यहाँ तक, बाकी आधा अब बिल्कुल आसान है समझना। उसमें क्या कहा था, find the length of diagonal, तो डायगोनल में एक डायगोनल की तो लेंथ हमने मालूम कर ली क्योंकि ऐसे इस, ये भी डायगोनल कहलाती है तिरछी लाइन, और डी बी वाली ये भी डायगोनल कहलाती है। तो एक रेक्टेंगल में दो डायगोनल होते हैं, एक हमने मालूम कर लिया, दूसरा दूसरे की लेंथ मालूम कर लेते हैं और फिर देख लेते हैं ये बराबर आते हैं या नहीं आते। तो अब जो जोन सा मालूम करने जा रहे हैं वो आ, ये वाला डायगोनल है। तो डी के अब दोबारा से लिखने पड़ेंगे, मैंने तो मिटा दिए थे, माइनस सिक्स और माइनस एट, और बी के कितने हैं, बी बी के हैं फाइव और माइनस फाइव। ये एक्स वन हो जाएगा, ये एक्स टू हो जाएगा, ये वाई वन हो जाएगा और ये वाई टू हो जाएगा, ठीक है। आप सब लोग ये पेंसिल से करिएगा और ये जो लाइन है ना ये वाली, ये ऐसे डॉटेड से रिप्रेजेंट करिएगा, ऐसे करके ऐसे, ठीक है। I hope कि आपके टीचर भी जो हैं वो भी कुछ ना कुछ इसमें आपको सपोर्ट करेंगे। तो चलिए अब डी बी मालूम करनी है, तो डी बी का फाइव है और माइनस सिक्स है, तो नीचे चलते हैं, यहाँ पे लिखेंगे now D B, D B जो है वो किसके इक्वल है, वो है फाइव और माइनस सिक्स और ये होल का स्क्वायर, ठीक है, और दरमियान में प्लस, और ऊपर दोबारा चलना होगा हमें, ऊपर चलें तो अब माइनस फाइव और माइनस एट, तो यहाँ पे नीचे चलते हैं माइनस फाइव और माइनस एट, माइनस फाइव और माइनस एट और ये स्क्वायर, इसको सॉल्व करें तो फाइव प्लस सिक्स होल का square plus minus five plus eight whole का स्क्वायर, और यहाँ पे ये आ जाएगा, उसके बाद आ जाएगा अलेवन होल का स्क्वायर प्लस और थ्री होल का स्क्वायर, उसके बाद आ जाएगा वन ट्वेंटी वन प्लस नाइन और ये वही आ रहा है वन थर्टी, तो यहाँ पे आ जाएगा वन थर्टी और ये आ जाएगा डी बी या बी डी कुछ भी लिख दो। तो अब यहाँ पर आप लिखो सो आ, क्या लिखोगे, तो दो डायगोनल एंट्रीज थी, डी बी लाइन जो है डायगोनल एंट्री जो है वो बराबर है किसके, दूसरी एंट्री कौन सी थी, आ, दूसरी थी तिरछी लाइन ये वाली ए सी, ठीक है। तो यहाँ पे भी लिख देता हूँ ए सी, यहाँ पे भी 130 आया है इसका और यहाँ पे भी 130 आया है। तो यहाँ पे आप कंक्लूजन लिख दो आप लोग, hence length of diagonals are equal, के ये लेंथ ऑफ डायगोनल्स जो हैं वो एक दूसरे के बराबर हैं। तो यहाँ से भी आ, ये बात साबित हो गई कि ये रेक्टेंगल है, और सॉरी रेक्टेंगल में भी बराबर होता है, लेकिन वो हमारा नहीं है क्योंकि पैरेललोग्राम में भी बराबर होता है, लेकिन क्योंकि इसने पूछा था find the length of its diagonal, तो 130 130 जो है हमने लेंथ बता दी और वो दोनों एक दूसरे के इक्वल हैं। तो यहाँ पे हमने देखो इसको इक्वालिटी के तौर पे भी ज़ाहिर कर दिया। तो अपने टीचर से भी डिस्कस कर लीजिएगा कि सर ये सब कुछ मैंने सही किया, या जो टीचर का मेथड है उसको इसके साथ कंपेयर कर लीजिएगा तो आपको भी समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन आप लोगों के सामने बिल्कुल क्वेश्चन नंबर एट की तरह थोड़ा सा फ़र्क है, बस आ, पढ़ लेते हैं सवाल को, इसमें क्या बोला जा रहा है। शो डेट आपने साबित करके दिखाना है पिछले क्वेश्चन की तरह एम एन पी and Q ये वर्टिसेस हैं पैरेललोग्राम के या नहीं, बस ये साबित करके आपने दिखाना है, ठीक है। आ, तो सबसे पहले पैरेललोग्राम कैसे होती है वो बता देता हूँ। कोई भी ऐसी फिगर जिसमें दो ऑपोजिट साइड्स जो हैं वो एक दूसरे के बराबर हों उसे पैरेललोग्राम कहा जाता है। मुख्तसर आप यही समझिए, ठीक है। और यहाँ पे इस क्वेश्चन को सॉल्व करने जैसे पहले पॉइंट के नाम लिख लेते हैं, यहाँ पे एम लिख लेता हूँ, यहाँ पे एन लिख लेता हूँ और यहाँ पे पी लिख लेता हूँ और यहाँ पे मैं क्यू लिख लेता हूँ और इनके पॉइंट्स भी लिख लेते हैं ताकि आसानी रहे, या साथ साथ लिख लेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे क्या लिखूंगा, सोल्यूशन। तो ये लिख लिया मैंने यहाँ पे सोल्यूशन। उसके बाद लिखूंगा गिवन। तो ये लिख लिया मैंने गिवन। गिवन में क्या दिया गया है, गिवन में एम दिया गया है हमें, एम बराबर है माइनस वन और फोर के। उसके बाद और क्या दिया गया है हमें, आ, साथ में एन दिया गया है, एन किसके इक्वल है माइनस फाइव और थ्री के। और उसके बाद पी दिया गया है, पी किसके इक्वल है वन के और माइनस थ्री के। और उसके बाद क्यू दिया गया है, क्यू किसके इक्वल है फाइव के और माइनस टू के। तो ये चार पॉइंट्स हमें दिए गए हैं। अब हम क्या करेंगे, पिछले क्वेश्चन की तरह पहले एम एन मालूम करेंगे, फिर एन पी मालूम करेंगे, फिर पी क्यू मालूम करेंगे और फिर एम क्यू मालूम करेंगे। और उसके बाद मैं बताता हूँ कि क्या करना होगा। तो चलिए सबसे पहले स्टेटमेंट लिख लेते हैं यहाँ पे। तो ये मैंने यहाँ पे स्टेटमेंट लिख दी। Now by using distance formula. Distance formula क्या होता है एक बार लिख भी देता हूँ। R D is equal to under root X two minus X one और ये होल का स्क्वायर प्लस उसके बाद आता है, सॉरी वाई आना यहाँ पे, Y two minus Y one और ये होल का स्क्वायर। तो ये लिख लिया हमने डिस्टेंस का फार्मूला। फार्मूला लिखने के बाद अब हम किन दो के दरमियान डिस्टेंस मालूम करेंगे, हम मालूम करेंगे एम और एन के दरमियान। और इस पिक्चर के अंदर ये लाइन थोड़ी सी टेढ़ी मुझे नज़र आ रही है, आप लोग बस आ, समझने के पॉइंट ऑफ व्यू से, वरना आ, ये लाइन और ये लाइन बिल्कुल एक जैसी होती हैं ऐसे, ठीक है। मैं इसको ठीक भी कर देता हूँ इस पिक्चर को मिटा के दोबारा से। अब I think पहले से जो है आ, शायद बेहतर है, मेरी ड्राइंग अच्छी नहीं है, मैंने पहले भी बताया था, तो आ, समझने के पॉइंट ऑफ व्यू से आप लोगों को समझ में आ रही होगी, ठीक है। तो एम और एन के दरमियान डिस्टेंस मालूम करना है तो इनके कोऑर्डिनेट्स लिख लेते हैं यहाँ पर। तो एम किसके इक्वल है माइनस वन फोर के, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस वन और आ, खाली पॉजिटिव फोर, ठीक है, ब्रैकेट भी डाल ही देता हूँ। उसके बाद आ जाएगा एन किसके इक्वल है माइनस फाइव और थ्री के, तो ये यहाँ पे ये आ गया, ठीक है। अब आ, ये एक्स वन हो गया, ये माइनस फाइव एक्स टू हो गया, ये वाई वन हो गया और ये वाई टू हो गया, ठीक है। इसको मैं मिटा देता हूँ, बाद में मिटाना मुश्किल हो जाएगा मुझ मेरे लिए, तो अब तो ज़ुबानी भी लिख लेंगे आप लोग। तो क्या हो जाएगा माइनस फाइव और माइनस वन, यहाँ पे एम एन सबसे पहले लिखेंगे, नाउ लिख दें, ठीक है, एम एन और ये ऐसे करते हैं ना हम लोग, माइनस फाइव था एक्स टू और माइनस वन था एक्स वन, ठीक है, और ये यहाँ पे आ गया स्क्वायर ब्रैकेट, माइनस फाइव और माइनस वन दोबारा भी चेक कर लो क्योंकि अगर इसमें गलती हो गई तो फिर क्वेश्चन सारा गलत हो जाएगा। यस बिल्कुल ठीक था, थ्री और फोर, अब हमारे पास वाई टू वाई वन है, थ्री और फोर, तो यहाँ पे प्लस आ जाता है, थ्री वाई टू था और फोर जो है वो वाई वन था, तो इनका होल का स्क्वायर कर लो। आगे अगर चलें तो अभी कितना हो जाएगा, minus five plus one whole का square plus minus one whole का स्क्वायर और ये यहाँ पे रूट आ जाएगा। आगे चलें तो माइनस फोर होल का square plus one, minus one का स्क्वायर तो वन ही होता है, तो यहाँ पे ये आ जाएगा। और अब माइनस के डिजिट का स्क्वायर पॉजिटिव होता है तो four four the sixteen plus one root और यहाँ पे आ जाएगा अंडर रूट सेवनटीन और यहाँ पे आ जाएगा एम एन, और तो ये हमारे पास डिस्टेंस आ गया एम एन का। और इसी तरह बाकी डिस्टेंस भी मालूम कर लेंगे। तो बाकियों की तरफ चलें तो एम एन के बाद जो है अब क्यू और पी का मालूम कर लेते हैं। इनके कोऑर्डिनेट्स लिखूं तो इधर आ जाएगा फाइव माइनस टू और क्यू हो गया, पी कितना है, पी है वन माइनस थ्री, ठीक है। यहाँ पे तो जगह है X one, X two, Y one and Y two. तो सबसे पहले वन और फाइव है तो यहाँ पे लिख लूँगा एंड, ठीक है, और ना भी लिखो, और उसके बाद जो है आ, यहाँ पे लिखो क्या था क्यू पी, तो यहाँ पे लाइन सेगमेंट क्यू पी का ऐसे ये डाल दिया और उसके बाद ये रूट आ गया, और वो मैं दोबारा से भूल गया, ऊपर जाके देखें तो वन और फाइव, वन और फाइव, वन माइनस फाइव और ये वन और फाइव ही था पॉजिटिव, यस बिल्कुल। तो एक्चुअली सुबह के पाँच बज रहे हैं और मैंने ये आज करके ही सोना है, तो यहाँ पे ये आ गया, उसके बाद आ गया पॉजिटिव वाई टू कितने, माइनस थ्री और माइनस टू, माइनस थ्री और माइनस टू और ये होल का स्क्वायर, ठीक है। आती होंगी ये वैल्यूज़, तो बस अब इस क्वेश्चन में तो आपको कॉन्सेप्ट समझने हैं मेन, ये कुछ ज़्यादा वीक बच्चे हैं उनके लिए ये सारे स्टेप्स हो रहे हैं। तो माइनस थ्री प्लस टू और ये होल का स्क्वायर, इधर चलेंगे तो फोर फोर तक कितना हो जाएगा पॉजिटिव सिक्सटीन और प्लस माइनस वन होल का स्क्वायर, ये भी सेवनटीन पे जाएगा। आ, तो पैरेललोग्राम में भी अपोजिट साइड्स इक्वल होती हैं तो डायरेक्ट ही कर देता हूँ, अब आप लोगों को पता तो चल गया। ओ पी और ये ऐसे हो गया, तो ये हमारे पास ओ पी जो है वो इक्वल आ गया, हम देख सकते हैं। ओ पी के बाद आगे अगर चलें तो अब इसके साइड्स की मालूम कर लेते हैं। पहले इस लाइन को मालूम करेंगे, आ, कर लेते हैं पहले तो एम क्यू, तो पहले लिख एम क्यू है, पहले लिख लेता हूँ, भूल ही जाता हूँ मैं। तो इधर डाल दो छोटा सा एंड और यहाँ पे आ जाएगा एम क्यू और यहाँ पे रूट डाल दो। अब देखते हैं हम एक्स टू क्या हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, फाइव में से माइनस वन चला जाएगा, तो ठीक हो गया, फाइव में से माइनस वन जाएगा, फाइव में से माइनस वन चला जाएगा, तो ये ये बन जाएगा, ठीक है, यस माइनस वन ही था। उसके बाद आ जाएगा माइनस टू और फोर, तो यहाँ पे आ जाएगा प्लस माइनस टू और पॉजिटिव फोर था, तो ये यहाँ पे आ गया, ठीक है। उसके बाद आगे अगर चलेंगे तो ये हो जाएगा फाइव प्लस वन होल का स्क्वायर प्लस माइनस सिक्स होल का स्क्वायर। उसके बाद आ जाएगा यहाँ पे सिक्स, सिक्स का स्क्वायर कितना होता है थर्टी सिक्स, और इधर भी माइनस सिक्स का स्क्वायर कितना होता है थर्टी सिक्स, और थर्टी सिक्स थर्टी सिक्स को ऐड करेंगे हम तो हमारे पास आ जाएगा छत्तीस छत्तीस छः और छः बारह का दो एक हासिल, तीन तीन छः और एक सात, सेवेंटी टू। तो यहाँ पे सेवेंटी टू आ जाएगा, इसको देते हैं मिटा, और इधर आ जाएगा एम क्यू, तो एम क्यू जो है हमने वो भी मालूम कर लिया। एम क्यू के ऑपोजिट साइड जो है अब उसको मालूम कर लेते हैं। तो ऊपर चलते हैं, ऊपर चलें तो ये ऑपोजिट साइड है, तो ये एक्स वन हो गया, एक्स टू लिखा हुआ है, ये वाई वन हो गया और वो वाई टू हो गया। तो चलो इसका भी कॉम्बिनेशन क्या है, वन माइनस फाइव है, तो नीचे चलते हैं और नंबर क्या था ये एन पी, तो यहाँ पे लिख लेते हैं एंड एन पी, और ये किसके इक्वल आ जाएगा, दोबारा से मुझे देखना ही पड़ेगा क्योंकि इंस्टेंट मोमेंट पे आ, दिमाग वैसे ही सोया हुआ है। तो वन और माइनस फाइव, ठीक है, वन और माइनस फाइव और ये होल का स्क्वायर प्लस, और आगे अगर चलें तो यहाँ पे हो जाएगा माइनस थ्री और थ्री, ठीक है, माइनस थ्री और यहाँ पे थ्री और ये होल का स्क्वायर, ठीक है। और यहाँ पे चलें तो वन प्लस फाइव ये स्क्वायर प्लस माइनस सिक्स, ये भी वैसे ही जा रहा है, और ये रूट, तो ये thirty six plus thirty six और ये भी किसके इक्वल आ जाएगा, ये इक्वल आ जाएगा सेवेंटी टू के, और यहाँ पे एन पी डाल के ऐसे डाल दो तो ये देखिए आप, ये भी दोनों ऑपोजिट साइड्स इक्वल हैं। तो चारों इक्वल साइड्स एक दूसरे की इक्वल आ गई। अब यहाँ पे ये यही बात मेंशन कर देते हैं, तो यहाँ पे लिख देते हैं हियर, और हियर लिखने के बाद जो इक्वल ऑपोजिट साइड्स हैं उनको लिख देते हैं ताकि चेक करने वाले को पता चल सके। तो उसमें ऑपोजिट साइड जो है सेवनटीन सेवनटीन वाली एक दूसरे के बराबर हैं, तो ये है एम एन और ओ पी, एम एन और ओ पी, तो ये आ गया एम एन और इक्वल टू ओ पी, इधर भी ऐसे डाल दो, इधर भी ऐसे डाल दो, ये इसके इक्वल है। और फिर दूसरा सेवेंटी टू सेवेंटी टू वाली कौन सी है, एन पी और एम क्यू, एम क्यू और एन पी, एम क्यू और एन P, ठीक है, ये दोनों आपस में एक दूसरे के बराबर हैं। यहाँ पे एंड लिख लो क्योंकि ये ये लिखने के बाद एंड यानी और, फिर ये भी बराबर है। तो इन दी एंड ये कंक्लूजन भी लिख दिया, so opposite sides are equal, opposite sides बराबर आ गए, ठीक है। तो यहाँ तक तो बात हो गई क्लियर। इसको ऊपर करते हैं, ऊपर करने के बाद इसको मिटा देते हैं एक्स वन एक्स टू को। अब क्वेश्चन में हमें क्या बताया था कि वो ये पूछा गया था कि ये वर्टिसेस पैरेललोग्राम के हैं या नहीं है। तो दो तरीके से पता चलता है पैरेललो के हैं या नहीं है। पहला यानी दो शर्त होनी चाहिए, पहली ये कि अपोजिट साइड्स इक्वल होनी चाहिए और दूसरी शर्त ये कि 90 डिग्री का एंगल नहीं होना चाहिए क्योंकि वो रेक्ट एंगल में होता है। तो पहली शर्त तो हो गई कंप्लीट कि अपोजिट साइड्स इक्वल हैं। अब दूसरी जो कंडीशन थी वो भी चेक कर लेते हैं कि यहाँ पे 90 का एंगल बनता है या नहीं बनता। तो उसके लिए वही काम जो पिछली क्वेश्चन में किया था कि एक आप डायगोनल ले लेंगे इसका, और डायगोनल लेने के बाद ये जो ये जो ट्राई एंगल बनती है, ठीक है, ये आप स्केल की मदद से बनाएंगे, यानी कि पैरेललोग्राम I hope बनानी आती होगी। आ, कुछ ऐसा बनाइएगा कि ये सारी एक जैसी नज़र आए, मेरी तरह थोड़ी आ, बुरी से नज़र ना आए, ठीक है। तो इस ट्राई एंगल की बात कर रहा था मैं। तो जैसे पिछले रेक्टेंगल वाले क्वेश्चन में हमने चेक किया था 90 का है या नहीं है, तो वहाँ पे तो था, यहाँ पर मालूम कर लेते हैं है या नहीं है। तो इसको करते हैं ऊपर, और ऊपर करने के बाद, बल्कि ऊपर नहीं, सॉरी ऊपर नीचे सब कुछ उल्टा सीधा हो रहा है। एम पी एम पी जो है हम इसकी लेंथ मालूम करेंगे क्योंकि आ, पिछले क्वेश्चन की तरह इसकी अगर मालूम होगी तभी तो हम पाइथागोरस थ्योरम के मुताबिक इसके यानी कि इस लाइन का स्क्वायर, इस लाइन का स्क्वायर और इन दोनों को आपस में जमा करेंगे, वो इसके बराबर आ गया। अगर आ गया तो 90 डिग्री का है, नहीं आया तो it's mean कि वो 90 डिग्री का नहीं है, तो पैरेललोग्राम है। तो अभी मुझे यहाँ पे लिखना होगा एम एन एम पी की लेंथ मालूम करनी है, तो ये हो जाएगा एक्स वन, बल्कि ये ज़ुबानी ही लिख लेता हूँ मैं यहाँ पर, एक्स वन ये है, तो वन और minus one N M P M P M P M P, तो यहाँ पे लिखा नाउ एम पी जो कि diagonal entry sorry diagonal line है या डायगनल है, तो इसको मालूम करेंगे तो वन माइनस वन था, तो यहाँ पे आ जाएगा one minus into minus one और ये स्क्वायर चेक कर लेते हैं दोबारा से। एक्स टू जो था वो वन था और वो माइनस वन था, ठीक है। वाई टू माइनस थ्री और four, Y two minus three और माइनस थ्री और फोर था, तो यहाँ पे पॉजिटिव फोर आ गया, ठीक है, यानी कि माइनस दरमियान में आते ही आता है और पॉजिटिव फोर, और ये होल का स्क्वायर is equal to यहाँ पे आ जाएगा वन प्लस वन होल का square plus minus four फाइव सिक्स सेवन और ये होल का स्क्वायर और यहाँ पे आ जाएगा रूट। आगे अगर चलें तो अब कितना हो जाएगा वन और वन टू, टू होल का स्क्वायर प्लस और सेवन सेवन से कितना होता है फोर्टी नाइन, पॉजिटिव फोर्टी नाइन आ जाएगा और ये ऐसे आ जाएगा। आगे अगर चलें तो फोर प्लस फोर्टी नाइन और ये कितना हो जाएगा फिफ्टी थ्री, तो अंडर रूट fifty three M P आपके पास आ गया। तो इसको कर लेते हैं यहाँ से हाईलाइट, और हाईलाइट करने के बाद अब पाइथागोरस थ्योरम के अकॉर्डिंग हम मालूम करेंगे। तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख दी now by using Pythagoras theorem, और पाइथागोरस थ्योरम के अकॉर्डिंग जो है हाइपोटेनस जो कि एम पी है, एम पी होल का स्क्वायर बराबर किसके होगा, ऊपर अगर दिखाऊं तो आ, ये आगे फिगर, आ, ये एम पी है हमारी, आ, ये बराबर होगा इसका स्क्वायर और इसका स्क्वायर, यानी एन पी और एम एन, एन पी और एम एन, तो एन पी और एम एन, इधर भी स्क्वायर इधर भी स्क्वायर। और ये बात ये कैसे आया ये मैंने पिछले क्वेश्चन में बहुत डिटेल में बताया, अगर आपको यहाँ पे ये समझ में नहीं आ रहा तो पिछले क्वेश्चन को देखिए, उसमें ये सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। अब इधर वैल्यूज पुट कर लेते हैं। एम पी किसके इक्वल है 53 के, और यहाँ पे स्क्वायर आ गया। उसके बाद N P N P N P जो है वो 72 के इक्वल है अंडर रूट, तो यहाँ पे लिख लेता हूँ मैं 72, और M N M N M N M N 17 के इक्वल है, तो यहाँ पे लिख लेता हूँ मैं सेवनटीन, और यहाँ पे ये आ गया। और इसके बाद अगर चलें तो आ, ये इससे कैंसिल, और यहाँ पे भी तो रूट था ना, और ये इससे कैंसिल हो गया और ये इससे कैंसिल हो गया, तो 53 is equal to 72 plus 17। तो अब ये कभी भी आपस में बराबर नहीं होंगे, क्योंकि 70 में आ, 10 ऐड कर दो 80, 80 में 7 ऐड कर दो 87, 88, 89, ये आ जाएगा 89, ये आ जाएगा 53। तो आ, ये एक दूसरे के इक्वल नहीं है, इसलिए तो ये पैरेललोग्राम होगी, राइट एंगल नहीं होगी। तो इसी कंक्लूजन को अब नीचे लिख देते हैं। तो उसके बाद ये नीचे लिख दिया सिंस, लिहाजा यानी एम पी का स्क्वायर बराबर नहीं है, यानी ये तो वही लाइन है, ये एक इसके इक्वल नहीं है। सो आ, तो 90 के एंगल किस पे नहीं है, अगर ऊपर देखें तो आ, यहाँ पर हम एन पर 90 का एंगल नहीं है। तो नीचे चलें तो दोबारा से सो एंगल एट, दोबारा से भूल गया वो क्या था वो, एन, तो यहाँ पे आ जाएगा angle at N not राइट एंगल। तो इस तरह से, आ, यानी कि राइट एंगल नहीं है तो that's why कि पैरेललोग्राम है। और ये कंक्लूजन भी आ गया, हेंस लिहाजा given points form a parallelogram, वो पैरेललोग्राम बनाती है दी गई, आ, पॉइंट्स। तो I hope ये क्वेश्चन भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो क्वेश्चन नंबर 10 आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसको भी देख लेते हैं। इसमें क्या कहा जा रहा है, इसमें बोला जा रहा है फाइंड the length, आपने लेंथ मालूम करनी है किसकी, डायमीटर की मालूम करनी है, आ, ऑफ अ सर्कल, एक सर्कल के हैविंग सेंटर, उस, उस, उस सर्कल का सेंटर जो है वो सी से रिप्रेजेंट है जिसके कोऑर्डिनेट्स दिए गए हैं, और पासिंग थ्रू पी, और वो, आ, यानी कि, आ, जो डायमीटर है वो, आ, पी पॉइंट से होकर गुजर रहा है, ये वो बोलना चाह रहा है। तो क्वेश्चन को, आ, समझने के लिए सबसे पहले आप लोगों को ये पता होना चाहिए डायमीटर किसे कहा जाता है। तो चलो पहले डायमीटर के ऊपर बात कर लेते हैं। तो देखिए, आ, सर्कल के किसी भी एक किनारे से दूसरे किनारे तक पहुंचने वाली लाइन, शर्त क्या है कि वो सेंटर पॉइंट को छू कर गुजरे, ठीक है, आ, तो उसको बोलते हैं डायामीटर, ठीक है। दोबारा से बता रहा हूँ कि, आ, सर्कल के एक एंड से शुरू हो दूसरे एंड तक जाए, लेकिन शर्त क्या है कि दरमियान वाले सेंटर पॉइंट को छू कर गुजरे, उस लाइन को बोलते हैं डायमीटर। और यहाँ पे आपको रेडियस का भी पता होना चाहिए। रेडियस किसे कहते हैं? आ, सेंटर से सर्कल के किनारे तक का फासला जो होता है वो रेडियस कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक भी रेडियस है, यहाँ से यहाँ तक भी रेडियस है। तो एक बात समझ में आ रही है, रेडियस और डायमीटर में क्या फ़र्क है? रेडियस और डायमीटर में ये फ़र्क है कि दो रेडियस मिलके एक डायमीटर बनता है, ठीक है। आ, जैसे अगर मैं ये कह दूं 5 सेंटीमीटर है मिसाल के तौर पे, तो इससे अगला भी तो 5 सेंटीमीटर ही होगा, ठीक है। तो ओवरऑल डायमीटर यहाँ से यहाँ तक का कितना बन गया, यहाँ से यहाँ तक का बन गया 10, ठीक है। तो इसी तरह, आ, यानी कि ये क्वेश्चन क्रैक होगा, आपको रेडियस की डेफिनेशन भी समझनी पड़ेगी और डायमीटर की भी समझनी पड़ेगी। जैसे ये डायमीटर है, आ, यहाँ से यहाँ तक का, तो जितना आर ये रेडियस होगा उतना ही ज़ाहिरी बात है ये रेडियस होगा, इन दोनों को सम कर दोगे तो डायमीटर ही बन जाएगा। तो I hope समझ में आ गई होगी। तो इसने क्या कहा है, यहाँ तक तो समझ में आ गई कि डायमीटर की लेंथ मालूम करनी है, तो ये वो डायमीटर है जिसकी हमने लेंथ मालूम करनी है। और ये सर्कल रखता है, सर्कल तो है ही है, सेंटर सी को छू के गुजर रहा है, तो ये देखिए सेंटर सी को छू कर गुजर रहा है। इसके बाद पासिंग थ्रू पी पॉइंट, तो सर्कल पे एक पॉइंट पी है, तो ये डायमीटर उसके साथ भी टच हो रहा है, ये क्वेश्चन में बताया गया था। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि सर यहाँ से यहाँ तक की जो लेंथ है ये कैसे मालूम करेंगे? आसान सी बात है, डिस्टेंस फार्मूला लगाएंगे और मालूम कर लेंगे। लेकिन जो मुश्किल बात है यहाँ पे, जो आ, समझने वाली बात है कि यहाँ पे कोई भी पॉइंट नहीं है। अगर यहाँ पे होता तो यहाँ से यहाँ तक का फासला हम इजीली मालूम कर लेते। तो ऐसे में हम क्या करेंगे, ऐसे में हम आ, पहले रेडियस मालूम कर लेंगे, क्योंकि सी पॉइंट भी पता है हमें, पी पॉइंट भी पता है, तो यहाँ से यहाँ तक का फासला मालूम करेंगे जो कि आर कहलाएगा, और जितना फासला यहाँ से यहाँ तक का होगा उतना ही फासला यहाँ से यहाँ तक का होगा। तो अगर ये जैसे टू सेंटीमीटर निकल के आता है जो आप, तो इसके अंदर इतना ही और जमा कर देंगे तो हमारे पास डायमीटर आ जाएगा। तो ये सारा कॉन्सेप्ट था, करूँगा क्वेश्चन तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा। तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले लिखेंगे यहाँ पे सोल्यूशन। तो सेंटर ऑफ सर्कल दिया गया है यहाँ पे गिवन में, तो यहाँ पे लिख देता हूँ गिवन सी हमारे पास है माइनस थ्री और सिक्स के, ठीक है, और साथ में हमें पी पॉइंट दिया गया है, पी हमारे पास है वन के और थ्री के। और इसके बाद अब हम डिस्टेंस फार्मूला इस्तेमाल करेंगे, तो यहाँ पे लिख देता हूँ। तो ये लिख दिया मैंने by using distance formula. Distance formula क्या होता है, डिस्टेंस फार्मूला होता है डी इज इक्वल टू यहाँ पे आ जाएगा x two minus x one और ये square plus y two minus y one और यहाँ पे भी स्केयर आ जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम सी पी मालूम कर रहे हैं, तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ सी पी, तो इधर आ जाएगा सी पी और इधर आ जाएगा ऐसे। अब आ, ये हमारे पास एक्स वन है, ये हमारे पास एक्स टू है, तो वन माइनस थ्री हमारे पास कोऑर्डिनेट्स बनेंगे, वन माइनस और माइनस थ्री है तो यहाँ पे माइनस थ्री होल का स्क्वायर और यहाँ पे ये स्क्वायर ब्रैकेट और ये ऐसे स्क्वायर आ जाएगा। उसके बाद आ गया प्लस, उसके बाद आ, ये वाई वन है, ये वाई टू है, तो थ्री माइनस सिक्स बनेगा, तो थ्री और यहाँ पे माइनस सिक्स और ये होल का स्क्वायर। उसके बाद आगे अगर चलेंगे तो वन प्लस यहाँ पे स्क्वायर डाल दिया मैंने गलती से, इसको मिटा देते हैं, थ्री के ऊपर स्क्वायर नहीं आएगा, सारा ही मिट गया, यस अब ठीक है। तो वन प्लस थ्री आ जाएगा और यहाँ पे आ जाएगा स्क्वायर प्लस माइनस थ्री आ जाएगा और यहाँ पे भी आ जाएगा स्क्वायर और ये आ गया रूट। आगे अगर चलेंगे तो ये हो जाएगा फोर होल का स्क्वायर प्लस थ्री थ्री था नाइन होता है, ठीक है, पॉजिटिव नाइन आ जाएगा और ये रूट आ जाएगा। इधर करेंगे तो सिक्सटीन प्लस नाइन आ जाएगा और इधर चलेंगे तो सोलह में नौ जमा किए तो हमारे पास ट्वेंटी सॉरी छब्बीस ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, ठीक है। और ट्वेंटी फाइव का रूट कितना होता है फाइव, तो सी पी हमारे पास आया फाइव। इसको हम कर लेते हैं हाईलाइट। तो बेसिकली यहाँ से यहाँ तक का कितना है फाइव है, यहाँ से यहाँ तक का, तो जितना ये है उतना ये होगा। तो रेडियस है ना बेसिकली, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस रेडियस कहलाता है, तो इसलिए मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ नीचे सी पी, ठीक है, is equal to radius is equal to 5। और अब हमें डायमीटर मालूम करना था, तो, अ, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ डायमीटर ऑफ सर्कल, और वो किसके बराबर होता है, वो बराबर होता है 2, अ, यानी कि आर के, और तो अब यहाँ पे आर हमारे पास क्या है, 2, अ, रेडियस हमारे पास यानी आर हमारे पास आ जाएगा सी पी, ठीक है, ये आर के इक्वल है, तो सी पी किसके इक्वल है, सी पी इक्वल है 5 के, और यहाँ पे आ जाएगा 5 टू द 10, तो ये हमारे पास डायमीटर ऑफ सर्कल 10 आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे लिख भी देते हैं, तो ये मैंने लिख दिया hence diameter of a circle is 10 के, सर्कल का डायमीटर जो है वो 10 है। तो I hope ये वाला क्वेश्चन जो है वो भी समझ में आ गया होगा, ये तो बहुत आसान सा था, बस कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए, ठीक है। तो इसके साथ ही फाइनली ये एक्सरसाइज ख़त्म हो गई। I hope समझ में आया होगा। आ, ड्राइंग में मसला हुआ हो या कुछ चीज़ लिखने में मसला हुआ हो तो मुझे माफ़ कर दीजिएगा। और बस ये बात जहन में रखिएगा कि मेरी पूरी कोशिश होती है कि जो मैं जानता हूँ वो आप लोगों को बताऊँ, ठीक है। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। हम्म।